तो क्या तुम लोग भी करना चाते हो अपने मुवाइल फॉन में कुछ ऐसी ऐसी या ऐसी करेक्टर मॉड पर जब करने जाते हो तो हो जाती है कुछ ऐसी तो टैंशन क्यों ले रहो यार मैं सिखाऊंगा ना तुम्हें अब कई लोग तो हैं पर प्रिजमा 3D का नाम सुनकी चले रहेंगे और मैं आज तुम्हें इसे बहुत यासान तरीके से समझाने वाला हूँ तो सबसे पहले तुम्हें डिस्क्रिप्शन में जाकर एक फाइल दाश्यवर तो अब लेनिए हैं उसके बाद तुम्हें आजा चारेने धारंश को ढूंड लेना है और अपनी फाइल को में और सुबसे पहले क्लिए उसके बाद शचे पार वह सबसे पहले इसधानी पड़ेगी तो यहां तुम्हारी skin कुछ blur होगी तो तुम्हें हैं जाके pixel blend को off कर लेना इसके बाद तुम्हें इस character के आखों के नीचे वाले dot पर tap करके इने नीचे उपर set कर लेना है इसके बाद तुम्हें rotate tool पर आके इसे modeling दे लेनी है तुम इससे अपने आप से सेट कर सकते हो, मैं इसे फिलाल रुनिंग पोजिशन दे रहा हूँ तो करेक्टर मॉडलिंग करने के बाद तुम चाहो तो इस पर लाइट वी डाल सकते हो इसे तुम अपनी मर्ची से सेट कर लेना और इसके इंटेंसिटी को बढ़ा देना इससे तुमारे करेक्टर पर गलो आएगा इससे सेट करने के बाद तुम्हें थ्री लाइनस में टैप करके रेंडर पर जाना और यहां पर इसवाले आइकन को सिलेक कर देना है और प्रिजमा 3D को सिलेक करने के बाद तुमारी फोटो गैलरी में सेब हो जाएगी और अभी से तुम अराम से अपने थम्नेल्स में यूज़ कर सकते हो तो अगर तुम मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो दबा देना लाइक बटन और मैं मिलूँगा तुम से अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइ रुको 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 क्या तुमने मेरी येवाली वीडियो देखी नहीं देखे तो जल्दे जाके देखो यार